नमस्कार मैं हूँ अबिनेंदर और आपने देखना सुरू कर दिया है इस पेसल रिपोर्ट खबर उत्तर प्रदेश की जन्तपत गाजीपूर से है जहां गरीबों की मसीहा जरुवत बंदों की मदद करने वाली जिला प्रसासन लागडाउन में फेल होती हुई नजर आ रही है एक तरफ आजान के मुद्दे पर वो सक्त है तो दूसरी तरफ लागडाउन में वो फेल ह होती हुए नजर आ रही है वहीं दूसरी बात आपको बता दूँ कि जिला प्रसासन की एक तरफ तारीव भी करनी होगी कि जिला प्रसासन ने गरीबों की और जरुवत मंदों की मदद की है लेकिन कहीं न कहीं जो जन्तपत में लागडाउन का उलंगन हो रहा है उसको रोक दूदातरीन खबरे मिलती रहें सवाल हो तो कमेंट करें वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और शेयर जरू करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जागरुक हो सकें शुरुवात करते हैं खबर की खबर है उस्तरपदेश की जन्पत गाजीपुर से जन्पत खोल कर जनता की भीड इकटी कर रहे हैं जहां पर लॉकडाउन का गोर उलंगन होता हुआ नजर आ रहा है यह सिलसिदा दिन तक चला आ रहा है यानि आप 9-10 बज़े तक भी जाएंगे तो आपको ऐसी इस्तितियां जन्तपत गाजीपुड के खास तोर से शहर में देखने को मिल जाएंगे तो सवाल पैदा होता है कि प्रसासन कहां पर है क्या उसकी नजर इन जगहां पर नहीं जाती है कि इस तरह से जो घोर उलंगन हो रहा है उसको रोका नहीं जा रहा है तो उसके उपर क्या कारवाही करनी चाहिए दूसरी तरफ एक तरफ जहां प्रसासन यहां आजान करना चाते हैं जैसा कि हमारे पास खबरे आई हैं कि तमाम जगहों पर तमाम सहरों में तमाम जन्पदों में आजान की अनुमती है और आजान हो रही है इस तरह की खबरे आई हैं तो उनी खबरों के अधार पर हम आपसको बताना चाहरे हैं जन्पद गाजीपूर में आजान की अनुमती नहीं दी गई 24 अपरेल 2020 दिन सुक्रवार को सुबह 11 बजे जिला अधिकारी गाजीपूर ने एक बैठक की उस बैठक में जन्पद गाजीपूर से जुड़े हुए धर्मगुरू समलित थे ये धर्मगुरू मुस्लिम समुदाय से थे बैठक में ये कहा गया कि आप सुबह और शाम आजान कर सकते हैं आजान करने के लिए केवल एक ही विक्ती मस्जित के अंदर जाएगा इस बात की कन्फर्मेशन करने के लिए हमने सुचना अधिकारी से भी बात की लेकिन उसी दिन साम होते होते फैसला बदल गया और आदेश आया कि आजान नहीं होगा लेकिन ये आदेश लिखित रूप से नहीं था मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ उस वीडियो को देखिए उस वीडियो में क्या कहा जा रहा है आप नोटिस दिखा देंगे बंद हो जाए हो कोई बात नहीं होगा बात वोने बात जो जो चला है इसने नादी माना कि अजान से क्या था विडियो इसने अजने था आप बता से क्या तरूका से नादी क्या था उस दें कोई मस्टेंजिए अप लोगे इस सब्सक्राइब कराजे रहा हो जी कोई बार नाव नवाज इस वीडियो में कहा जा रहा है कि यदि आजान पर रोक लगाई जा रही है तो उसकी लिखित आदेश दिये जाए अब ये मामला बहुत दूर तक चला गया और इस मामले में कई अन्य लोग भी शामिल हो गए इसमें शामिल हो गए असलम राइनी जो की विगना विधानसबा की विधायक है उन्होंने उत्तरपदेश सासन को पत्र लिख कर गाजीपूर में आजान की अनमुती की मांग की तो गाजीपूर के सांसद अबजाल अंसारी भी इसमें पीछी नहीं रहें उन्होंने हौनेवल चीफ जस्टिस हाई कोड को पत्र लिखा जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं उन्होंने अपील की है सारे नियम कानून को बताते वे अपील की है कि गाजीपूर में आजान ह तो आजान होनी चाहिए इस पूरे लेटर में पूरे अपील में कई सारे नियम कानून का जिक्र है और इसमें आजान की मांग की गई है अजान नहीं हो रहा है इस बिसे में आपकी क्या रहा है और क्या पहल की जा रही आपके तरफ से मस्पत अल्ला अनसारी मुहमदाबाद का पूरू विधाय को हमारे जिले में इस पवितर महीने रमजान में अजान ना देने का जो परतिबंद लगाया गया है वो बहुत चिद्धा जनक है पूरे उत्तर प्रदेश में कहीं भी अजान पर कोई परतिबंद नहीं है अजान देना हमारी मजबूरी है इसले के सुरियास्त और सुर्योदै का समय हर रोज बदल रहा है जब तक अजान नहीं होगी ये हमें पता नहीं चलेगा कि सुर्यास्त हो गया रोजा खूर ले ऐसा ही जब तक सुबू की अजान नहीं होगी तब तक ही नहीं पता चलेगा कि सहरी का वक्त समात हो गया है इसलिए आजान देना मजबूरी है हमारी लेकिन हमारे जिले के प्रशासनिक अधिकारियों ने पता नहीं किस दबाओं में किस बात को सोच के आजान बंद करा दी मुझे समझ नहीं आ रहा है सर्व आजान को प्रारम कराने के लिए क्या आपके द्वारा और सांसद अफजाल अनसादी के द्वारा कुछ किया रिया है बहुत से लोग आजान के इस बंद करने के पैसले पर पुना विचार करने के लिए तमाम शिर्ष ने टूतिष से बात कर रहे हैं उसमें अफजाला अजसारी साहब ने भी खाजिपूर के सांसद के हैसियत से अपने पत्र तमाम भेजे हैं और भी तमाम सामजिक संस्थाओं के लोग राजवास राजवास सांसद महमुद बदिनी साहब और और भी कई समाजिक संगठन के लोगों ने मुक्तमंचरी प्रधानमंचरी और तमाम लोगों से ये अन्रोट किया है कि ये फैसला जो है बहुत जिम्मेदाराना है इससे बहुत कठिनाई हो रही है ये मुस्लिम मद्दों को रोजा रखने और रोजा खोलने में फिर से इजाज़त दी जाए और अजान देने दिया जाए वजिम्मेदारी से कहरा हूं के अजान सुनके कोई भीड़ मस्जिद नहीं जाएगी जैसे एक महिना नहीं गई है ऐसा ही हम आगे भी बिलकुल लागडाउन का पालन करेंगे दो गजदूरी बना के हम सब रहेंगे और अपने छेतर, जिला, प्रदेश और देश को इस महामारी से बचाने में पूरा सहयोग कर रहे हैं, करते रहेंगे, ये विश्वास दिलाते हैं गाजी पुजिला प्रशासन ने जरुत मंदों की मदद की है, गाजी पुजिला प्रशासन ने जगा जगा पर रासन पहुचाए हैं, क्योंकि इस लागडाउन में जो लोग गरीब थे, जो मजबूर थे, जो भूखे थे, उनको जरुध थी, जहाँ पे प्रशासन पर्मिशन नहीं दिया इसकी तारीफ होती है उनके काम को लेकर जो वो काम करते हैं जिस तरह से वो जनता की मदद करते हैं जनता तक सुईधाय पहुचाते हैं लेकिन इन मुद्दों पर वो कमजोद कैसे फड़ गया इन सवालों के साथ मैं आपको छोड़ की जाता हूं उमीद करता हूं जल्द ही इसका जवाब मिलेगा, नमस्कार.